अब आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर आज हम बात करने वाले हैं स्लाइडर के बारे में यानि कि मैं आपको बताऊँगा लगा सकते हैं आप स्लाइड कैसे कर रहा सकते हैं कुछ भी चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अभी तक आपने में चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो याज ज़्ले से सब्सक्राइब करते हैं चैनल को और बैल आइकम को भी साथ में प्रेस करें तक हमारे आइन वाले वीडियो आपके पास सबसे पहले कहुंचों और हमें भी सपोर्ट मिल सके तरीका शुरू करते हैं आज का यह वीडियो गाइज मैं आपक इस पर लाइद हो रहा अजरघ्स को बोलते हैं स्काराइस लाइड तो शार तो गाइस चलीम अघू हम इसी की वारे में बात करनेहें और मैं और स्क्राइश के यह 35 कि क्यों आदे बाते हैं हम सब्सक्राइब कर怎么了 को कि यह लगाने को किATHAN करना यह है मिए यह सब ऐरह Hang Smith search करेंगे सेर्ज करने के बाद हमें करना क्या है कि उपर यूपर जो साइट आईगे उस पर हम क्लिक कर देंगे उस्कुली क्लिक करने के बाद आपको देखे हैं यह बिताब का उप्षिन तो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं मगर मैं आपको बहुत ही इजी स्टेप बताओं यानि मैं बहुत इजी ली तरीके से आपको बताओंगा कि आप कैसे अपलाई कर सकते हैं concordование। को हैं वको करना है कि डिम्मोज में जाना एंसके बाद आपको बेसिक विजना आने के बाद आजए आपको कैसा स्वाइडर चाह witness एक वाप को यह सोचा नीकार तो इसी तरीक तो आप बकूर अलगा सकते हैं तो आँ अगर तो आपको देख सकते हैं कि यह जो सेट अप है तो यह है इसकी स्क्रिप्ट यानि कि इसको तो हम स्क्रिप्ट के अंदर लिखेंगे तो यह तो भी इसकी स्क्रिप्ट और यह है इसका इसे एक होकि यह चेहरा है कि आप इसको देखे सकते हैं कि इस तरह से हमल लगा सकते हैं अब आपको कहते हैं से जो से भाणता हूँ करने के बा स्वाद को आपको नज़र आएगा यानि कि जितना भी HTML है सरा यहां आपको दिख जाएगा इसमें आपको करना यह है कि मिज़से मैं आपको आइलाइट करके बताता हूं आपको अपनी HTML में CSS और JS जावा स्क्रिप्ट इंकलूड करवाने पड़ेगे तबी स्लाइडर काम करेगा तो इसकी CSS है वो यह रही यानि कि CSS ही यह है दो इसको आपको इंकलूड करवाना पड़ेगा यानि वहां लिंक करवाना पड़ेगा आपने HTML में यसी यह ओडबलू ए दिफोल्ट यह है ओल्ड व्ल्ट यह निचे रहेगी तो आपको यह दो CSS से इंकलूड करवाना पड़ेगी और फिर आपको करवाना पड़ेगी JS है जैसे आपको मिल जाएगी यहां जैसी स्क्रिप्ट है SRC में आप देख सकते हैं किसम से पहले jquiz.min.js उसके बाद और jis इसको आप सेज़ कर सकते हैं folder बनाके तो मैंने दोस्तों आरेड़ी से उपकी हुई है तो मैं आपको दिखा दिता हूँ folder जहां मैंने यह वाओंपेज बनाया है है वहां मैंने आप देख सकते हैं कि Css यहाँ इंक्लोड करी हुई है यहां और जिये हैं और जैयर समें यहाँ है है कि तो यह मैंने से अब सकते हैं अब चलते हैं सब्लाइम के अंदर और हम रहा देते हैं यहां css include पहले तो आपको यहां टाइप करना पड़ेगा लिंक उसके बाद यहां आपको css include करवानी है इसके लिए पहले folder का नाम आएगा उसके बाद हम देदेंगे css जो हमने जिस नाम से save की है तो दोस्तों मेरा css और से नाम का folder वहाले लिनक उसके बाद भूड़े 1100.min उसके बाद .css include करवारे हैं तो हम css टाइप करेंगे तो यह हमरी css तो यहां निक हो सकी है इसके बाद दूसरी css पर है उसको भी लिंक करा देते हैं तो सिसे नाम का फॉल्डर है उसके बाद यहां देते हैं पाथ है पाथ मैं डाल दिया उसके बाद डोट है यह हम लगा देते हैं तरहें हमारे स्क्रिप्ट स्टालो करते हैं और यहां src रिकेंगें हम टाइप करेंगे src अब्रावर डवल कोट इसके अंदर हम jquery जैस इंक्लूड करा देंगे तो js नाम का फॉल्डर है उसके अंदर पाद देते हैं हम लेपाद दे दिया और .js हम लगा देंगे उसके बाद दूसरी हम इंक्लूड कराएंगे तो इसी तरीकी से करवाईएंगे तो यहां मैंने कोपी कर लिया इसको इसके नीचे हम पेस्ट कर देते हैं और इसका पाद कर देते हैं और इसका पाद लगा दिया अब हम क्या करते हैं बोड़ी के अंदर वह एस्टेमल यहां पेस्ट कर देते हैं उसके बाद बता हूँ आप कर लिया इसको कर देते हैं हम पेस्ट बोडी के अंदर पेस्ट कर दिया सब्सक्राइब वापिस चलते हैं हम गूगल पर गूगल पर जाने के बाद यहां देखिए यह दोस्तों स्क्रिप्ट इसको सिंप्ली हम कोपी कर लेते हैं और फिर यहां बोडी के अंदर हम इसको स्क् इसको यह प Works कर देती है एक बार डिते χो कि कि इसको शैब कर के एक बाय देखे हैं और समय लुन Yakा है मैं नहीं को प्रावतर में रिफ्रेस कर लिया आप में अभारा स्लाइडर लग शुकर मेध्येp आप देखते हैं 7-8-9 जो 10-11-12 वापिस 12-13 जा रहे हैं उसके बार यह आपको डोट दीक रहे हैं उसके वाद बार ली नेव दीक रहे हैं इसे भी हम स्लाइड करा सकते हैं अपर चैनल सब्लाइम में और मैं आप बभरते हूं यह क्या है तो इसमें देख सकते हैं कि यहां क् लगी है और डॉल कराश रोल तेम यह क्लास के अंदर जो भी आएगा कंटेंट या कुछ भी आएगा वह इसे स्लाइड कराएगा वह यहां आइटम दे रखेंगे बार आइटम स्लाइड होंगे एक एक करके इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें लूप है ट्रू यानि कि बार पर दंग रहेगा और झाल ट्रू ट्रू है बटन वार पिसमें आपको दिखा देता हों नेंव क्या है यह बटन अग्यां जोगे इसने दे रखा यह मुबाइल में देखेंगे तो एक आइटम हमको नजर आएगा फिर हम बार बार स्लाइड करेंगे तब बार आईटम करें आइटम नज़र आएंगे और यहां टेबलेट में है यानि 600 भी आइटम तीन दिखाए देंगे और 1000 देश्क्टोप में आपको पांस आइटम देखने में नज़र आएंगे तो यह होगी इसकी रिस्पॉंस ही हो तो वह थी सिंपल तरीके से मैं आज आपको बताया कि आप है यह दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज मैंने आपको बताया आपके अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा आइस वीडियो को एंड तक देखने हैं दन्यवाद और अगर आप पहरी बार विजिट करें मेरे चैनल पर चैनल को सब्सक्राब करें बैल आकनों प्रेस्ट जर कर लें